नमस्कार साथियों, DIVYA GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गिरीश मिश्रा और आप देख रहे हैं हमारी शिक्षण अभिरुचि lt पर आधारित विशेष सीरीज, जिसका आज का टॉपिक है शिक्षा के प्रति अभिवृद्धि, यानी कि शिक्षा के प्रति किस तरीके का दृष्टिकोण होना चाहिए एक शिक्षक का, एक छात्र का, एक समाज का, उस क्षेत्र का। तो उसके विषय में हम यहाँ पर आज पढ़ने वाले हैं और इससे संबंधित हम 30 महत्वपूर्ण प्रश्न करेंगे इस सेशन में और उम्मीद करता हूँ कि ये 30 प्रश्न आपको आपके दिमाग में एक फ्रेमवर्क बनाएंगे, एक तर्क बनाएंगे कि किस तरीके से एग्जाम में प्रश्न आ सकते हैं lt भर्ती परीक्षा में। और जो ये सेशन रहने वाला है ये हमारा जो है ctet, utet और अन्य भी जितनी भी शिक्षण या शिक्षक से संबंधित परीक्षाएं होती हैं वहाँ पर ये महत्वपूर्ण योगदान देंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति। तो दोस्तों पहला प्रश्न है इसमें क्या है, देखिए, अध्यापक के लिए सबसे मूल्यवान चीज़ क्या होती है? जो एक अध्यापक है उसके लिए एक सबसे मूल्यवान चीज़ क्या होनी चाहिए? उसकी नौकरी होनी चाहिए, उसकी गरिमा या मर्यादा होनी चाहिए, छात्रों का विश्वास होना चाहिए, या उसके शिक्षण के प्रति आस्था होनी चाहिए। तो देखिए उसकी नौकरी इंडिविजुअल चीज़ है, उसकी गरिमा या मर्यादा भी इंडिविजुअल चीज़ है, शिक्ष-, उसके शिक्षण के प्रति आस्था भी उसकी इंडिविजुअल, अ, जो है कॉन्सेप्ट में आता है। लेकिन छात्रों का विश्वास, क्योंकि अध्यापक किसके लिए है, जो है छात्रों के लिए है, तो सबसे म-, मूल्यवान उसका छात्रों का विश्वास होना चाहिए कि छात्रों का उस पर विश्वास और उसका छात्रों पर विश्वास सबसे मूल्यवान चीज़ होती है एक अध्यापक के लिए। इसी प्रकार एक अच्छा अध्यापक वह है, कौन है? मेधावी वो, परिश्रम हो वो, अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो, सदा जीवन व्यतीत करता हो, या अपने विषय में प्रवीण हो। तो कहने का आशय एक अच्छा अध्यापक वो है। देखिए अगर हम शिक्षण अभिरुचि पढ़ रहे हैं तो हमने बच्चे को भगवान मानकर ही जो है क्वेश्चन हल करने हैं। बच्चों के प्रति जो भी सकारात्मक चीज़ है उसकी ओर हमारे 99.9% क्वेश्चन सही होंगे, क्योंकि आजकल की एजुकेशन चाइल्ड सेंटर्ड है, छात्र केंद्रित है, तो छात्र को ही हमने सब कुछ मान के करना है, ठीक। तो छात्र से संबंधित जो भी सकारात्मक आंसर होंगे वही हमारे 99% सही आंसर होंगे। देखिएगा अच्छा अध्यापक वो है जो अपने विद्यार्थियों से सच्ची लगन रखता हो, तो छात्रों के पक्ष में ही हम आंसर देंगे इसमें। पढ़ते हैं आगे, शिक्षा के प्रसार एवं प्रसार से क्या होता है? लोकतंत्र मजबूत होता है, अंधविश्वास में कमी आती है, आर्थिक विकास दर बढ़ती है। तो तीनों चीज़ें होती हैं शिक्षा के प्रसार से, तो ये सभी आंसर इसमें सही होंगे। इसी प्रकार आप स्कूल के बाहर अपने किसी छात्र से किस प्रकार का व्यवहार करेंगे? अजनबी अजनबी की तरह करेंगे, उससे बात करना पसंद नहीं करेंगे, बहुत गंभीर होकर या फिर मित्रों की तरह। तो देखो, अजनबियों की तरह तो बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि अगर आप जानते हैं एक दूसरे को तो अजनबी की तरह व्यवहार करना वो उतना सार्थक नहीं है। उससे बात करना पसंद नहीं करेंगे तो उससे बहुत निगेटिव छवि जाए जाएगी। बहुत गंभीर होके, हाँ तो देखिए एक अध्यापक की अपनी क्या होती है, एक, एक जो है एक व्यक्तित्व होता है, तो उस व्यक्तित्व के अनुरूप ही उसने उसे उससे व्यवहार करना चाहिए। तो बहुत गंभीर गंभीर होकर ही उससे बात करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आप उससे जो है बिल्कुल मित्रों की तरह व्यवहार कर रहे हैं या फिर एक सामान्य जन की तरह व्यवहार कर रहे हैं, क्योंकि एक अध्यापक अपने आप में एक आदर्श व्यक्तित्व होता है, तो उसके अनुरूप ही उसे व्यवहार करना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा बहुत गंभीर होगा। तो मित्रों की तरफ बात करके तो एक शिक्षक और छात्र के बीच में जो एक व्यवसायिक गैप है उसका जो है अंतर नहीं रह जाएगा। तो फिर एक समय ऐसा आएगा कि छात्र अध्यापक की उतनी रेस्पेक्ट नहीं कर पाएगा, उसकी जो है उतनी बातें मानेगा नहीं, क्योंकि वो एक प्रकार से मित्र की तरह पूरी तरह से मित्र की तरह व्यवहार करेगा। क्या एक मित्र दूसरे मित्र से जो है ऐसी चीज़ें जो है पढ़ाई से संबंधित चीज़ें नहीं सीखता है, वो तो उसके साथ जो है क्या करता है और अन्य क्रिया क्रियाकलापों में संलग्न रहता है। तो कहने का मतलब है मित्रों की तरह व्यवहार भी नहीं करना है, उसे बहुत गंभीर, बहुत ज़्यादा गंभीर भी नहीं कहेंगे, तो गंभीरतापूर्वक ही उससे मिलना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए, जिससे कि छात्रों पर एक पॉजिटिव या सकारात्मक जो है प्रभाव पड़े। बढ़ते हैं आगे। शिक्षण क्या है? शिक्षण एक कौशल है, एक कला है, एक क्रिया मात्र है या एक तपस्या है। तो तपस्या और क्रिया मात्र तो बिल्कुल नहीं होगा, एक कला है। देखो सिर्फ कला नहीं है, उसके साथ जो है एक कला के साथ साथ विज्ञान भी है, ठीक। तो सिर्फ कला तो बिल्कुल नहीं है और एक कौशल है। शिक्षण क्या है, अपने आप में एक कौशल है। अगला प्रश्न है, शिक्षा तभी सार्थक होगी, कब सार्थक होगी? पाठ्यक्रम केंद्रित हो जब, छात्र केंद्रित हो, रोजगार केंद्रित हो या समाज केंद्रित हो। तो मैंने आपको क्या कहा, विद्या विद्यार्थी जो है हमारे लिए क्या एक भगवान है। तो हम कह रहे हैं कि विद्यार्थी के पक्ष में जो आंसर होगा उसी की ओर हम जाएंगे। तो शिक्षा तभी सार्थक होगी, पाठ्यक्रम केंद्रित होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन छात्र केंद्रित ज़्यादा होनी चाहिए। तो छात्र केंद्रित सही आंसर होगा। रोजगार केंद्रित भी होनी चाहिए, पाठ्यक्रम केंद्रित भी होनी चाहिए, समाज केंद्रित भी होनी चाहिए, लेकिन सार्थक तभी होगी जब वो छात्र को केंद्र में रखकर दी जाएगी। इसी प्रकार शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व किसका है? प्रधानाचार्य का है, शिक्षकों का है, सरकार का है, शिक्षाविदों का। तो शिक्षण की समस्या, शिक्षण कहाँ होती है? क्लासरूम में होती है। एक अध्यापक होता है, छात्र होता है, बीच में पाठ्यक्रम होता है, ठीक। तो शिक्षकों का जो है दायित्व है कि शिक्षण की समस्याओं को हल करने का दायित्व जो है शिक्षक का ही होना चाहिए। इसी प्रकार शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन करते हैं, कौन करते हैं? प्रधानाचार्य करते हैं, उनके शिष्य करते हैं, समाज के संभ्रांत लोग करते हैं, विशेषज्ञ करते हैं। तो शिक्षक की योग्यता एवं आचरण का सबसे अच्छा मूल्यांकन उसके छात्र ही कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। आज आपके विचार में शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए? शिक्षा ग्रहण करने के बाद नौकरी होना चाहिए, छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास करना होना चाहिए, छात्रों को साक्षर बनाना होना चाहिए, बालकों का सर्वांगीण विकास करना होना चाहिए। तो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? सिर्फ शिक्षा ग्रहण करना, छात्रों की मानसिक योग्यता का विकास करना। देखो होता है, ऐसा नहीं है, लेकिन ये इसके नैरो जो है उद्देश्य ऑब्जेक्टिव है, नैरो ऑब्जेक्टिव से छात्रों को साक्षर बनाना, ठीक। तो छात्रों का सर्वांगीण विकास मुख्य उद्देश्य होता है, ठीक। बाकी ये भी उद्देश्य हैं, लेकिन ये जो है इसे हम कह सकते हैं कि गौण उद्देश्य है। मुख्य उद्देश्य है बालकों का सर्वांगीण विकास करना। इसी प्रकार पाठ्यक्रम निर्माण में किस बात को मुख्य रूप से ध्यान में रखना चाहिए? शिक्षा के उद्देश्यों को, छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों एवं योग्यताओं को, शिक्षण अनुसंधानों को। तो पाठ्यक्रम निर्माण में किन चीज़ों को आपने जो है ध्यान में रखना है? शिक्षा के उद्देश्यों को बिल्कुल रखना है, छात्रों की आवश्यकताओं, रुचियों, योग्यताओं को भी रखना है। शिक्षण अनु, अनुसंधान को पाठ्यक्रम में शामिल नहीं करते हैं, ये पाठ्यक्रम के बाहर की चीज़ें, ठीक है। इसे शिक्षाविद करते हैं, जो बड़े-बड़े शिक्षाविद होते हैं वो करते हैं, पाठ्यक्रम के, के अंतर्गत ये नहीं आता है। तो ज़्यादा बेहतर क्या है, शिक्षा के उद्देश्यों को शामिल करना चाहिए या ध्यान रखना चाहिए और छात्रों की योग्यताएं, रुचियों और योग्यताओं को इसमें रखना चाहिए। तो ए और बी इसमें दोनों सही आंसर होंगे। अगला प्रश्न है, एक प्रधानाचार्य को होना चाहिए छात्रों के लिए प्रेरणादायक, मोटिवेटर, अध्यापकों के लिए समानता का भाव रखने वाला और कुशल प्रबंधक। तो तीनों पॉजिटिव आंसर है, तो ये सभी इसमें सही आंसर है। आपके अनुसार शिक्षण की योजना पद्धति होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए? शिक्षक केंद्रित होनी चाहिए, प्रोजेक्ट केंद्रित होनी चाहिए, पाठ्य पुस्तक केंद्रित होनी चाहिए, बालक केंद्रित होनी चाहिए। तो मैंने कहा बालक क्या है अपने आप में, आपको मुख्य रूप से रखना है तो बालक केंद्रित पर ही आप जाओगे। एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण है, एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण क्या होता है? अध्यापक के प्रति पूर्ण समर्पण, अध्यापक के प्रति उच्च चरित्र, अध्यापक के प्रति उच्च विचार और अध्यापक की धर्मनिरपेक्षता। तो कहने का मतलब है अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण क्या है कि वो अपने अध्यापन के प्रति पूर्ण रूप से समर्पित रहे। अगर पूर्ण रूप से समर्पित रहेगा तो उसमें चरित्र भी उच्च ही रहेगा, उसके विचार भी उच्च ही रहेंगे और धर्मनिरपेक्ष या पंथनिरपेक्ष या ये इस तरीके से भी वो रहेगा ही रहेगा। तो ज़्यादा बेहतर आंसर क्या है, अध्यापक के प्रति पूर्ण समर्पण एक अध्यापक का श्रेष्ठतम गुण होता है। इसी प्रकार अध्यापक मुख्य रूप से किसके प्रति जवाबदेह होता है?
समाज और छात्रों के प्रति, प्रधानाचार्य के प्रति, अभिभावकों के प्रति, सरकार के प्रति। तो मैंने कहा छात्र, जहाँ पर छात्रों का जो है के विषय में सकारात्मक आंसर है तो हम उसी की ओर जाएंगे। तो समाज तथा छात्रों के प्रति अध्यापक मुख्य रूप से जवाबदेही होता है। इसी प्रकार ग्रामीण अंचलों में बच्चों के स्कूल से भागने तथा पढ़ाई छोड़ने का कारण क्या है? तो क्या है देखिए, स्कूल का नीरस वातावरण है, छात्रों की बाल श्रमिक बनने की लालसा है, छात्रों का अध्यापक से डरना है, या ये सभी। तो मेन चीज़ है, देखो मुख्य जो है क्या कारण होगा, स्कूल का नीरस वातावरण होगा, क्योंकि बाल श्रमिक बनने की लालसा तो बिल्कुल भी बच्चों में नहीं होती है। छात्रों का अध्यापक से डरना तो ऐसा हमेशा नहीं होता है, और ये सभी इसलिए नहीं है, ये नहीं है तो ये सभी होगा ही नहीं। तो स्कूल का जो नीरस वातावरण है वो ग्रामीण अंचलों में बच्चों के स्कूल से भागने तथा पढ़ाई छोड़ने का मुख्य कारण होता है। इसी प्रकार अध्यापक की कार्य क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। कैसे बढ़ाया जा सकता है? परीक्षा फल के अनुसार पदोन्नति देकर, कड़े स्कूल प्रशासन द्वारा अध्यापक के कार्यों की सराहना करके और अच्छा वेतन देकर। तो कहने का मतलब है अध्यापक की कार्य क्षमता को आप कैसे बढ़ाएंगे? तो देखिए पदोन्नति देकर तो कार्य क्षमता ऐसा जरूरी नहीं कि उसकी बड़ी बड़े कड़े स्कूल प्रशासन द्वारा इन्हें अनुशासन ने जो है इतने नियम लगा दिए कि जो है जिससे अध्यापक की क्या हो जाए, वो तो कड़े अनुशासन से अध्यापक क्या होगा, कार्य क्षमता तो नहीं बढ़ेगी उसकी, उसमें फ्रस्ट्रेशन आ जाएगा। अध्यापक के कार्यों की सराहना करके तो ये ज़्यादा बेहतर है कि अध्यापकों के कार्य कार्यों की अगर सराहना कर मिलती रहेगी उसे तो वो हमेशा अच्छे कार्य के लिए प्रेरित ही रहेगा। अच्छा वेतन देना जो है ये भी नहीं है। बढ़ते हैं आगे। शिक्षा शक्ति एवं सत्ता का स्रोत है किसके लिए? महिलाओं के लिए, पिछड़ों के लिए, बालकों के लिए या सभी के लिए? ठीक, तो देखिए महिलाओं के लिए भी है, पिछड़ों के लिए भी है, अब बालकों के लिए भी है, ऐसा नहीं है, लेकिन बालक पिछड़ों के अंतर्गत भी तो बालक आ जाते हैं, तो ज़्यादा बेहतर है। मैंने क्या कहा है आपको, शिक्षण अभिरुचि में हम चार ऑप्शन में से जो सबसे बेहतर आंसर है उसकी ओर जाते हैं। ठीक है, चारों के चार ऑप्शन भी सही हो सकते हैं, लेकिन उन चार ऑप्शन में से जो सबसे बेहतर आंसर है उसकी ओर जाएंगे, तो ए और बी दोनों इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। तो जो शिक्षित बेरोजगारी है, पढ़े लिखे लोग हैं फिर भी बेरोजगार, उसका मुख्य कारण क्या है? सरकार की रोजगारी के लिए ठोस नीति का न होना, शिक्षा का व्यापक प्रसार होना, उद्देश्यहीन शिक्षा या घटिया स्तर की शिक्षा। ठीक, तो ठोस नीति का होना ये न होना ये भी हो सकता है। व्यापक प्रसार, शिक्षा का व्यापक प्रसार, ये तो व्यापक प्रसार है तो ये तो पॉजिटिव है, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। उद्देश्यहीन शिक्षा, जी बिल्कुल, उद्देश्यहीन शिक्षा जो है भारत में शिक्षित बेरोजगारी का मुख्य कारण है, क्योंकि लोग बच्चे पढ़ तो रहे हैं लेकिन उनको पता ही नहीं हमें आगे जाके क्या करना है, उनकी रुचि कहीं और है, पढ़ कुछ और रहे हैं। एक के साथ जैसे लोग क्या करते हैं, ये भी पढ़ रहे होते हैं, वो भी पढ़ रहे होते हैं, वो भी पढ़ रहे होते हैं, उनका उद्देश्य कुछ नहीं होता, आप खाली पढ़ रहे होते हैं, फिर बोलते हैं कि इतना पढ़ने के बाद हम बेरोजगार हैं। तो उद्देश्यहीन शिक्षा भारत में शिक्षित बेरोजगारी का प्रमुख कारण है।
अगला प्रश्न है, हमें शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए क्योंकि शिक्षा व्यक्ति को क्या बनाती है? विद्वान बनाती है, स्वावलंबी बनाती है, अर्थोपार्जन योग्य बनाती है या ये सभी? तो देखो, विद्वान भी बनाती है, स्वावलंबी भी बनाती है, व्यक्ति को अर्थोपार्जन यानी कि जो रुपए पैसे के योग्य कमाने के योग्य बनाती है, ये सभी। तो इसमें ये सभी सही आंसर होगा, इसमें आंसर गलत दे रखा है, ठीक। तो ये सभी इसमें सही आंसर होगा क्योंकि सभी चीज़ करती है शिक्षा। बढ़ते हैं आगे। किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया है? प्रभुत्ववादी, सभी का मिला जुला रूप, लोकतांत्रिक या प्रयोजनवादी। तो प्रभुत्ववादी इसमें क्या होता है, इसमें सिर्फ शिक्षक का ही उसमें क्या होता है, क्लास में रोल होता है। मिला जुला शिक्षक और छात्र दोनों का। लोकतांत्रिक ये भी लगभग ज़्यादा बेहतर आंसर है इसका, लोकतांत्रिक ज़्यादा बेहतर है। प्रयोजनवादी तो ये तो नहीं होता है, ठीक। तो किस प्रकार का कक्षा नेतृत्व सबसे उत्तम माना गया? लोकतांत्रिक कक्षा नेतृत्व सबसे अच्छा माना गया। तो मिला जुला रूप हम नहीं कह सकते। बढ़ते हैं आगे। अभिभावक मुलाकात दिवस की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है। देखो जो पीटीए मीटिंग होती है उसकी सबसे अधिक आवश्यक कहाँ के लिए पड़ती है? प्राइमरी कक्षाओं में, माध्यमिक कक्षाओं में, सेकेंडरी कक्षाओं में, कॉलेजों में। तो सबसे ज़्यादा इसमें आवश्यकता पड़ती है बच्चे जब छोटे होते हैं, ठीक। तो प्राइमरी कक्षाओं में जो पीटीए मीटिंग की सबसे अधिक आवश्यकता होती है। इसी प्रकार ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य होना चाहिए। क्या होना चाहिए? प्राइमरी एवं प्रौढ़ शिक्षा का प्रसार, नगरीय सुख सुविधाओं का विस्तार, उच्च शिक्षा का प्रसार। तो सभी चीज़ें होनी चाहिए ग्रामीण क्षेत्रों के उत्थान का लक्ष्य। बढ़ते हैं आगे। प्रधान प्रधानाचार्य अपने अध्यापकों से आशा करता है किस चीज़ की? समर्पण एवं निष्ठा की, आज्ञा पालन भाव की, योग्यता एवं ज्ञान की, या ये सभी। तो ये सभी सभी चीज़ों की आशा करता है एक एक प्रधानाचार्य अपने टीचर्स से। बढ़ते हैं आगे। अभिभावक अपने बालकों के लिए अध्यापकों से आशा करते हैं, ठीक है, ये हो गया है। बढ़ते हैं आगे। यदि आपसे किसी गंभीर विषय पर भाषण देने के लिए कहे कहा जाए तो आप क्या करेंगे? इस विषय पर मित्रों से सलाह लोगे, स्पष्ट मना कर दोगे, सहर्ष तैयार हो जाओगे और कुछ देर का समय मांगोगे। तो देखिए आप क्या हैं, अध्या जो एक टीचर होता है छात्रों के प्रति समर्पित होता है। अगर उसे आदेश मिला है कि एक विषय पर आपने कुछ काम करना है तो हमेशा काम करने के लिए तैयार रहना ही होगा, क्योंकि ये आपकी उत्तरदायित्व है, जिम्मेदारी है कि आप जो है किसी भी समय जो है किसी भी काम के लिए आपको तैयार रहना है शिक्षण से संबंधित। बढ़ते हैं आगे। आज के वैज्ञानिक युग में छात्रों को आध्यात्मिक आध्यात्मिकता का ज्ञान देना क्या है? पिछड़ापन है, आवश्यकता है, अनावश्यक है, संभव है। तो आध्यात्मिकता भी अपने आप में क्या है, एक सर्वांगीण विकास के अंतर्गत आता है आध्यात्मिक विकास। तो आवश्यक है कि आज के वैज्ञानिक युग में भी आध्यात्मिक ज्ञान देने की आवश्यकता होती है। बढ़ते हैं आगे। विद्यालय के सभी कार्यक्रमों में भाग लेना चाहिए क्योंकि इससे क्या होता है, सीखने का अवसर मिलता है, व्यक्तित्व का विकास होता है, आत्मविश्वास के विकास में सहायता मिलती है। तो तीनों पॉजिटिव आंसर हैं, तो ये सभी इसका सही आंसर होगा। बढ़ते हैं आगे। किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए। किस प्रकार का होना चाहिए? आत्मविश्वास उसमें होना चाहिए, विषय वस्तु का ज्ञान होना चाहिए, प्रभावी व्यक्तित्व होना चाहिए और सहृदयता होनी चाहिए। तो कहने का मतलब है, क्या कह रहा है प्रश्न? वो कह रहा है कि किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए, तो सरलता से सिखा रहे हैं तो आपकी अभिव्यक्ति यानी कि जो आप शब्दों का चयन कर रहे हैं, बोल रहे हैं, चीज़ों को डिलीवर कर रहे हैं, यहाँ से संदेश आप कुछ भी ज्ञान दे रहे हैं तो उसे डिलीवर यानी कि अभिव्यक्त करना सबसे महत्वपूर्ण होता है। इसलिए प्रभावी अभिव्यक्ति इसमें सही आंसर होगा कि किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाना है आपने, ठीक। आपका आत्मविश्वास उसमें उतनी बड़ी चीज़ नहीं है, विषय वस्तु का ज्ञान भी उतनी चीज़ नहीं है, आपका हृदय बहुत अच्छा, उससे उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन आप जब तक अच्छी तरीके से अपनी अभिव्यक्ति नहीं कर पाएंगे तो आप उसे सरलता से नहीं सिखा पाएंगे। तो प्रभावी अभिव्यक्ति ही किसी भी विषय वस्तु को छात्रों को सरलता से सिखाने के लिए अध्यापक का सर्वप्रथम गुण होना चाहिए। तो एक अध्यापक में अभिव्यक्ति की क्षमता बहुत अच्छी होनी चाहिए। इसी प्रकार विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है, क्या होता है? छात्राओं को किसी कार्य में लगाना, शरीर को हृष्ट-पुष्ट बनाना, प्रतियोगी खेलों के लिए तैयारी करना या बालक का सर्वांगीण विकास। तो ज़्यादा बेहतर क्या है, मैंने क्या कहा, जिसमें छात्रों का सबसे ज़्यादा भला है उसकी ओर ज़्यादा जाएंगे तो बालकों का सर्वांगीण विकास करना क्या है अपने आप में विद्यालय में खेलों के आयोजन का उद्देश्य होता है। लास्ट प्रश्न है आज का, एक छात्र की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी धारणा क्या है? तो एक छात्र की दृष्टि से, अगर आप एक छात्र हैं आप, तो आपकी दृष्टि से विद्यालय में जो छात्र संघ बनते हैं उसका, उसको बनाने के बारे में आपकी धारणा क्या है? इससे कोई लाभ नहीं होता है, विद्यालय में दादागिरी फैलती है, शिक्षकों के अन्यायों के विरुद्ध लड़ने का एक साधन है, या फिर छात्रों में नेतृत्व की भावना बढ़ती है। तो कहने का मतलब अगर आप एक छात्र हैं और आप छात्र संगठन के बारे में आप हमारी राय होनी चाहिए कि इससे छात्रों में लीडरशिप यानी कि नेतृत्व के गुण की भावना बढ़ती है, जिससे आगे जाने वाले, आगे आने वाले समय में जो है समाज का नेतृत्व, परिवार का नेतृत्व और सभी का नेतृत्व कर सकते हैं। तो इसलिए एक छात्र की दृष्टि से विद्यालय में छात्र संघ संगठन के बारे में आपकी राय होनी चाहिए कि छात्रों में नेतृत्व की भावना इससे बढ़ती है। तो इस तरीके से इस महत्वपूर्ण टॉपिक शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति के तीस महत्वपूर्ण प्रश्न हमने इसमें कर रखे हैं। उम्मीद करता हूँ आपके लिए ये सेशन सहायक होगा और lt भर्ती परीक्षा में आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो लाभ कमा पाएंगे। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मिलते हैं इसी तरह की अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तर।